दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह ये लोग सूखे जमीन में खोद के मछलियां निकाल रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये मछलियां जमीन के नीचे आया कहाँ से। तो सबसे पहले आपको बता दूं, आप जिस मछली को अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं इसे lungfish कहते हैं। वैज्ञानिकों की माने तो ये मछली करीब 300 मिलियन साल पहले से इस धरती पर मौजूद है। ये मछली खासकर अफ्रीका से लेकर ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के स्वैम्प एरियाज और नदियों में पाई जाती है, लेकिन कई बार तो ये सूखे जमीन पर भी रेंगते हुए मिल जाती है। जब ड्राई सीजन में पानी सूखने लगती है तब ये अपने आप को कीचड़ में दफना देती है और अपने म्यूकस से एक लेयर तैयार करती है जो इसे एक लेदर शील्ड की तरह प्रोटेक्ट करता है, साथ ही इसे डिहाइड्रेशन से भी बचाता है। उस दौरान ये अपने आप को कुछ इस तरह से ट्रांसफॉर्म कर लेती है जिसे ये बिल्कुल एक मैमल की तरह हवा से सांस ले सकता है। इसी तरह ये एक साल तक बिना पानी के जमीन के नीचे दबा हुआ रह सकता है और जब बारिश होती है तब ये फिर से दूसरे मछलियों की तरह अपने नॉर्मल लाइफ में लौट जाती है।